रिकॉर्डिंग चालू करो ये चलो बोलो बोलो प्रीति जी।
मैं तो सर का जितना भी धन्यवाद करूँ ना वो कम है, क्योंकि सर की वजह से ही मेरा क्लिनिक खुला। एक हाउस वाइफ से <laughs> आज के टाइम में लोग डॉक्टर बोलते हैं।
<laughs> So nice.
<laughs> और सर जो सिखाते हैं ना रियली में, पहले क्या होता था, हम किसी को वेट रिडक्शन के लिए बोलते थे तो वो कहते थे मैडम पहले आप अपना तो कर लो।
हम्म
आज खुद सुंदर बने हैं, खुद वेट को मैनेजमेंट करा है, तब हम इस स्टैंड हुए हैं।
बिल्कुल।
और अब मेरे क्लिनिक पे ना मैं अलग अलग तरह के लोग देखती हूँ सर, रिच लोग भी देखती हूँ और पुअर लोग भी आते हैं।
हम्म
और रिच लोग ऐसे ऐसे आते हैं जो अच्छे अच्छे डॉक्टर से है ना अपनी Cupping कराकर इस तरह के आते हैं।
हम्म
सर अभी दो दिन पहले एक पेशेंट आया, Cupping करा के आया और Cervical एरिया पे उसके मार्क्स देखते ही मैंने उसको बोला कि आपने कहाँ से कराई है, और कह रहा था मैं दो दिन से करा रहा हूँ, बस ट्वेंटी परसेंट रिलीफ है।
हम्म हम्म हम्म
मैंने सेम डे उसको सेवेंटी परसेंट रिलीफ दिया सर।
हम्म
ये सब चीजें सर आपकी वजह से ही सीखी हैं।
सो नाइस।
और कायरोगन एक और हमारे पास हथियार हो गया।
हम्म
अरोमा थेरेपी पे लोग हमको हजार हजार रुपए पर विजिट दे जाते हैं सर।
हम्म हम्म।
और मैं सर से ये भी बताऊंगी कि सर मैं किसी से लेती हूँ तो जो नहीं दे सकता उससे छोड़ भी देती हूँ। <laughs> ये हमने आप ही से सीखा हुआ।
नहीं नहीं, सो नाइस, नहीं चलता है। देखो तुम उसूल भी लेते हो, ये एक अच्छी बात है। ठीक है, तो अ, ये होना चाहिए।
उसको भी लेते हैं सर, छोड़ भी देते हैं। और सर जो पूछ रहे हैं ना सर से कि सर हमें आप टॉपिक बता दो, सर से टॉपिक मत पूछो, क्योंकि टॉपिक बताते हैं ना तो जो आपको सीखना होता है वो रह जाता है।
नहीं, ये होना चाहिए, होना चाहिए, हाँ, होना चाहिए। हम्म,
सर इतना सिखा देते हैं वो पता ही नहीं चलेगा आपको कि आपने क्या क्या सीख लिया। तो सर thank You sir, बहुत बहुत thank you.
बहुत बढ़िया। और आपके आज के जो पेशेंट थे उनका क्या हाल है दोनों का? वो तो बड़ी खुश थी आज सुबह वाली तो, जो गंगाराम हॉस्पिटल से आई थी।
<laughs> सर वो पैरालाइटिक अटैक से आई हुई हैं, वो पैरालाइटिक अटैक से आए हुए हैं।
हाँ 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 हाँ।
गंगाराम के डॉक्टर्स ने ना उनको बिल्कुल दो साल कह दिया था आप बेड रिटर्न रहो।
हम्म
मैंने कहा आपने थेरेपी क्यों नहीं ली, तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर ने मुझे मना करा था।
हम्म हम्म
वो मेरे पास आई हैं और सर आज उनको दस दिन हो गए हैं। दस दिन में वो कहती हैं मैं सेवेंटी परसेंट ठीक हो चुकी हूँ।
बिल्कुल नहीं, आज उनको देखकर हमें भी अच्छा लगा, पूरे ग्रुप ने देखा।
और उनका राइट मुंह जो था ना सर पूरा राइट की तरफ था उनका, राइट जो उनका लिप्स था पूरा राइट की तरफ था।
हम्म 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 हम्म,
वो आप अपने आप ऑब्जर्व किया होगा कि वो आज नहीं है इतना।
बिल्कुल।
और सर ऐसे मेरे पास एक टीचर लड़की आई थी, वो मुझे, मैंने उसको Cupping करना लगी ना तो मुझे कहते हैं मैडम मुझे मार्क आ जाएंगे, आप मुझे Cupping मत करो।
हम्म हम्म
मैंने कहा चाहे मार्क आ जाए ना तो आप मेरे को कुछ भी करना।
हम्म बिल्कुल
सर इमीडिएटली मैंने करा तो वो भी वो कह रह गई थी, कहती है कि इसमें ऐसा कैसे हुआ कि मार्क नहीं, और हम सिर्फ एक कप से करते हैं, ओनली वन कप।
बिल्कुल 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 सिखाएंगे लोगों को, वो वाले सिखाएंगे। एक्चुअली अंतर्राष्ट्रीय जगत में वही सारे Cupping होते हैं। India में एक्चुअली ड्राई Cupping से लोग करके बड़े वो कर देते हैं, गड़बड़ कर देते हैं। तो वो सब अ, देखो क्लिनिक चलाना है ना तो पांच छह बातें आपको दिमाग में रखनी होगी। पेशेंट अब बहुत पैसा देने लग गया है, इसको सुख सुविधा के साथ ट्रीटमेंट चाहिए, उसको आलिशान इज्जत चाहिए, वीआईपी वाला ट्रीटमेंट चाहिए। और हम उम्मीद करते हैं कि पेशेंट आपको पंद्रह हजार बीस हजार रुपये महीने दे के जाए तो पंद्रह बीस हजार का रिफ्लेक्शन आपके काम में उसको दिखना होगा। और वो किसी भी प्रकार का मार्किंग लेके नहीं जाना चाहता, किसी भी प्रकार का निडल का जो दर्द है, फोबिया है, वो लेके नहीं जाना चाहता, Cupping मार्क लेकर नहीं जाना चाहता, किसी भी प्रकार के दुर्गंध को लेकर नहीं जाना चाहता, किसी भी प्रकार के एक्स्ट्रा दर्द को लेकर नहीं जाना चाहता, किसी भी प्रकार के आपके शालीनता की कमी को लेकर नहीं जाना चाहता। और वो आता है तो वो मान के चलता है मैं पैसे दे रहा हूँ और मुझे अच्छे से ट्रीट किया जाए और मुझे ट्रीटमेंट भी अच्छा दिया जाए। तो लोग क्या कर रहे थे, ट्रीटमेंट तो सब ही अच्छे दे रहे हैं लेकिन उसको ट्रीट अच्छे से नहीं करते हैं। तो हर पेशेंट जो होता है ना, पहले ट्रीट का भूखा होता है, उसके बाद ट्रीटमेंट का भूखा होता है। इसीलिए मैं क्लिनिक चलाने के तरीके सिखाता बताता हूँ। और आप लोगों को आज इनके प्रीति गर्ग जी के क्लिनिक का सुबह Virtual टूर भी कराया और आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ गया कि साफ सुथरा क्लिनिक कैसे होता है, क्लिनिक में काम कैसे किया जाता है। और आज सुबह पेशेंट अपने मुंह से ही रिजल्ट बता रही थी और इन्होंने उन पे आज सारा जो हमने क्लास में सिखाया वो करके भी दिखाया। तो इससे ही आप लोगों को एक्सपोजर ये मिलता है कि हमें खाली पॉइंट नहीं सीखना है। असली पॉइंट का काम क्या होता है, हमको कमाना कैसे है, काम कैसे करना है, रिजल्ट कैसे देना है, अपने ज्ञान को इम्प्लीमेंट कैसे करना है, मैनेजमेंट कैसे करना है, और क्या-क्या मार्केटिंग के साधन होते हैं, प्रमोशन के साधन क्या होते हैं। लकीर के फकीर बनकर हम नहीं बढ़ सकते क्योंकि मार्केट हर तीन महीने में नए टाइप का स्विच ओवर हो रहा है। आपको आने वाले कल का विजुअलाइजेशन आज ही करना होगा। पुराने घिसे पिटे तरीके से आप अच्छे थेरेपिस्ट तो बन जाएंगे, लेकिन आपकी अच्छाई वहां तक कैसे पहुंचेगी जहां पर आपको एलोपैथिक रेफरल नहीं मिलते हैं। तो वहां तक रेफरल के लिए आपके पास आपके पेशेंट ही चैनल होते हैं। तो पेशेंट को पहले दिन ही कैसे रिजल्ट देना और उससे अपने क्लिनिक को कैसे बढ़ाना, ये बहुत बड़ा सीक्रेट है। और ये बैरियर आप तोड़ने में अब कामयाब हो रहे हैं और यही सफलता है। अब देखिए, अ, हमारे किसी भी पे, जो हमारे पुराने बैच के, अगर हम उनसे पहले कहते थे कि दो चार पेशेंट आप प्रैक्टिकल करो तो वो दाएं बाएं देखते थे। अब मैं कहता हूँ खाली frozen shoulder का चाहिए तो दस लेके आ जाते हैं, खाली कमर का चाहिए तो दस लेके आ जाते हैं। और दसों क्लिनिक में पहले विजिट के बाद सेकंड विजिट में ही बोलने लगते हैं मुझे इतना आराम, इतना आराम है। ये क्यों हुआ? क्योंकि राइट टाइम पे राइट इंफॉर्मेशन राइट ढंग से इम्प्लीमेंटेशन हो गया, बस इतनी सी बात है। तो मेरी शुभकामना और पूरे ग्रुप की शुभकामना।
एक चीज और है, मेरी लाइन के अंदर सर छह तो फिजियोथेरेपिस्ट बैठे हुए हैं, दो ऑर्थोपेडिक सर्जन बैठे हुए हैं और एक पंचकर्मा का क्लिनिक है, फिर भी मैं वहां पे बीट कर पा रही हूँ।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म। देखो ये बातें, मैं जिस दिन तुम क्लिनिक खोल रहे थे तो उस दिन क्या हुआ था, तुमको भी ये डाउट था और तुमने कहा कि सर यहाँ तो बहुत कंपटीशन है, इतने बड़े बड़े सर्जन बैठे हैं, सामने डेंटिस्ट बैठा है, पीछे बारह बारह फिजियोथेरेपिस्ट बैठे हैं। मैंने आपको कहा था यही मार्केट है, जिस चीज का मार्केट है उस मार्केट में मौजूद हो जाओ, मारवाड़ियों से धंधा सीखो। जितने बेस्ट बाजार हैं भारत के, उसमें मारवाड़ी लोग वहीं पे दुकान खोलते हैं जहां पहले से सौ दुकानें हैं। वो घुसा देते हैं पैर, बोला अरे भाई ग्राहक आता है यहाँ, और जहां ग्राहक होता है वहां पर आप कुछ भी बेच सकते हैं। तो आपके पास एक रेडी मार्केट है, आपको रिजल्ट देना है, और वहां के लोग अगर एक बार आपके पास विजिट कर गए तो उसी क्लिनिक में पैकेज के दौरान वो जाके बोलेगा अरे पास ही एक क्लिनिक और है, मैडम बहुत अच्छा इलाज करती है, मैं कल करा के आया, अभी इधर तो क्या है बीस दिन का पैसा दिया हुआ है बोल के कराना पड़ता है। वो दो पेशेंट आपके पास और लेके आ जाता है।
यस।
इसलिए हमेशा मार्केट में मौजूद रहिए। इसीलिए मैं आपको रोक रहा था क्योंकि आप बहुत महंगे इलाके के क्लिनिक ढूंढ रहे थे, तो मैंने कहा कि नहीं, सस्ता क्लिनिक खोलेंगे, सुंदर क्लिनिक खोलेंगे और सही समय पे सही जगह खोलेंगे। इसलिए आपका वो चुनाव सही रहा कि सही जगह पे सही क्लिनिक और सही ढंग से, क्योंकि आपने पहला सवाल मेरे से ये किया था, सर सामने डेंटिस्ट बैठा है क्या करेंगे, सर सामने ऑर्थोपेडिक सर्जन बैठा है क्या करेंगे। हम लोग कुछ नहीं करना है, तुम्हारा नाम यही लोग करेंगे। और देखो आज ये लोग नाम करने लग गए तुम्हारा। और चिंता भी मत करो, थोड़े दिन में यही ऑर्थोपेडिक सर्जन ये बोलेंगे एक बार मैडम को भी दिखा लो। ये होगा, इंतजार कीजिए, कैसे होगा उसकी जो रूपरेखा है ये मैं आपको बता दूंगा, अगले क्लास में बिल्कुल बता दूंगा, टेंशन ना लो। पहले खुद पे भरोसा, फिर पेशेंट का आप पर भरोसा, फिर पेशेंट का सामने वाले डॉक्टर पे भरोसा, जिस डॉक्टर को दिखाता है। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आप अपने पेशेंट को कभी नहीं बोलेंगे कि यार उस डॉक्टर को, ऑर्थोपेडिक को क्या आता है। आप उसको कहेंगे अरे वो डॉक्टर बहुत अच्छा था कि आपको इतने दिन तक बचा के रखा, एक बार जाइए और वापस उनसे एग्जामिनेशन कराइए और आपको जो फायदा है वो बताइए। जब डॉक्टर वापस उसका री एवोल्यूशन करता है, कहता है यही वही पेशेंट है, तो वो उससे पूछता है तुमने क्या करवाया, तो वो कहता है कि मैंने ऐसा ऐसा ट्रीटमेंट कराया। और तीन चार पेशेंट जाकर अगर ऐसा कह देता है तो पांचवें पेशेंट को वो डॉक्टर खुद कहता है सामने देखो कोई बोर्ड लगा होगा, एक ऐसी ऐसी डॉक्टर है उससे इलाज करवा लेना। और सातवें बार जब आप मिलने जाते हैं और अपना परिचय देते हैं तो डॉक्टर आपको इज्जत से बैठाता है और आपसे आपके काम के बारे में इंफॉर्मेशन लेता है। इसलिए स्टेप बाय स्टेप आपको उस मुकाम पे आना है जहां पर ऑर्थोपेडिक सर्जन से आपको रेफरल मिले। ये लोग बहुत भले लोग होते हैं, याद रखिएगा। नॉन साइंटिफिक बात करेंगे तो ये आपका साथ नहीं देंगे। आप साइंटिफिक बात कीजिए, सारे फिजियोथेरेपिस्ट को तो पेशेंट दे ही रही हैं, ये ऑर्थोपेडिक सर्जन ही तो दे रहे हैं। क्यों? उनको पता है एक फिजियोथेरेपिस्ट में एक साइंटिफिक काम करने की प्रवृत्ति है, रिजल्ट मिले नहीं मिले उससे उनको परवाह नहीं है, लेकिन उनको पता है मेरे पेशेंट को वो खराब नहीं करेगा। ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास ओपीडी और सर्जरी के अलावा टाइम नहीं है बहुत ज्यादा कंसल्टेंसी के अलावा कोई भी काम करने के लिए, तो काउंसलिंग का टाइम नहीं होता है। तो जब उनको लगेगा कि आप जैसे अच्छे काउंसलर हैं, आप जैसे अच्छे गाइड करने वाले हैं, तो सीधी सी बात है वो आपके पास बिना किसी स्वार्थ के पेशेंट रेफर करने लगेंगे। मेरा अनुभव तो यही कहता है, जब मुझे इतने ज्यादा ऑर्थोपेडिक सर्जन मेरे साथ मिलकर काम कर रहे हैं तो आपके साथ क्यों नहीं करेंगे। और आपने खुद कह दिया कि वाकई में ऐसा होने लगा है। इसलिए मैंने कहा यकीन खुद पे कीजिए, फिर ये पूरी कायनात आपकी मदद के लिए तैयार हो जाती है। तो प्रीति गर्ग जी, पूरे ग्रुप की तरफ से आपका आभार। आप अच्छा काम कर रहे हैं। आज आपका क्लिनिक भी सबने देखा, Virtual Clinic टूर भी हुआ और सबने भी जाना कि एक नया क्लिनिक कैसे खोला जाता है, काम कैसे किया जाता है, पेशेंट हैंडल कैसे किया जाता है। तो इससे सबको मुझे लगता है फायदा होगा। तो मैं Manoj Khandelwal लेता हूँ इजाजत। हमारे दो टेलीफोन नंबर है, seven double zero two five zero six four eight six और nine four three five zero two one three zero six. हमारे किसी भी प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। अब हमारा chiropractic सीरीज नंबर टू आरंभ होने जा रहा है, जिसमें हम बहुत जल्दी अब इसकी रूपरेखा बनाकर आगे की यात्रा शुरू करेंगे। धन्यवाद।